नमस्कार साथियों, मेरा YouTube चैनल सुविधा 2010 में सादरपूर्वक अभिनंदन। मैं हूं रविकांत भगत। सुनो सुनाओ ज्ञान बढ़ाओ पाठ 75 के माध्यम से आज बात करेंगे 2 मार्च को घटित महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ जन्मदिवस, पुण्यतिथि, उत्सव एवं अवसरों के बारे में। आज के इस एपिसोड में सन 1717 से लेकर 2021 तक के घटित घटनाओं पर चर्चा करेंगे। साथ ही ताजा तरीन घटनाएं यानी कि करंट अफेयर्स पर एक नजर डालेंगे। अंत में एक स्पेशल टॉपिक्स पर बात करेंगे। आज का स्पेशल टॉपिक्स है 4G सर्विस का होगा अंत, जल्द होगा 5G की शुरुआत। जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक ध्यान से सुने, देखें, लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों को और सभी ग्रुपों में शेयर करें। तो चलिए हर दिन की तरह शुरू करते हैं आज की सुविचार से। आज का सुविचार है, आपके आमने सामने घूम रहे रंगा सियारों को पहचानने के बाद भी अगर अनजान है तो आप समझ लीजिए आप रंगा सियार का पहला शिकार हैं। इसी के साथ शुरू करते हैं देश दुनिया के इतिहास में 2 मार्च को घटित अतीत एवं वर्तमान की महत्वपूर्ण घटनाएं। सन 1717 में the love of Mars and Venus का पहला बेले शो इंग्लैंड में किया गया। 1776 को अमेरिकियों ने बोस्टन में ब्रिटिश सैनिकों को गोलीबारी करना शुरू कर दिया था। 1807 को अमेरिकी कांग्रेस ने एक कानूनी पास कर देश के गुलामों के आयात पर रोक लगा दी थी। दास प्रथा की समाप्ति की दिशा में यह अहम कदम था। 1819 को अमेरिका ने अपना पहला आप्रव्रजन कानून पारित किया। 1835 को फर्नांडे ऑस्ट्रिया का सम्राट बना। 1836 में टेक्सास ने मैक्सिको से अपनी आजादी की घोषणा की। 1866 में निडल कंपनी एक्सेलियर ने सिलाई मशीन के लिए सुई बनानी शुरू की। 1901 में दुनिया की पहली वायरलेस टेलीग्राफ कंपनी हवाई में खुली। 1919 में अंतर्राष्ट्रीय मार्क्सवादी पार्टी की पहली बैठक मॉस्को में हुई। 1946 को हो ची मिन वियतनाम के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ बासठ को जनरल के विन विन की अगुवाई में सेना के बर्मा की सत्ता पर कब्जा किया। उन्नीस सौ उनहत्तर को सुपरसोनिक विमान कॉनकॉर्ड की पहली सफल उड़ान रही। यह विमान टलूज से उड़ा और सिर्फ 27 मिनट की उड़ान के बाद पायलट ने उसे उतारने की फैसला किया। 1970 को अमेरिकी महाद्वीप का देश रोडेशिया, अब जो जिम्बाब्वे में है, एक स्वतंत्र राज्य बना। उन्नीस सौ इक्यासी में तीन आतंकवादियों ने पाकिस्तान एयरलाइंस के विमान पर अपहरण किया। उन्नीस सौ बिरासी को बिहार की राजधानी पटना में महात्मा गांधी सेतु का उद्घाटन किया। उन्नीस सौ तिरासी में सोवियत संघ ने भूमिगत परमाणु परीक्षण किया। उन्नीस सौ इक्यानवे को श्रीलंका की राजधानी कोलंबो में एक हुए कार बम विस्फोट में देश के रक्षा मंत्री रंजन विजयरत्ने सहित 19 लोग मारे गए। उन्नीस सौ पंचानवे को इक्वाडोर एवं पेरू के मध्य चल रहे संघर्ष को खत्म करने के लिए दोनों देशों ने के मध्य समझौता हुआ। उन्नीस सौ संतानवे को चीन द्वारा अपने रक्षा बजट में 12 प्रतिशत की वृद्धि की। उन्नीस सौ निन्यानवे को व्यापक परमाणु परीक्षण संधि सीटीबीटी पर हस्ताक्षर करने के लिए भारत के साथ किसी गुप्त समझौते के समाचार पर संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा खंडन। 2000 को चिली के पूर्व सैनिक तानाशाह जनरल आगस्टो पिनोशे ब्रिटेन द्वारा रिहा करने के बाद स्वदेश रवाना। 2002 को कुलम ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन शुरू, पाकिस्तान की पुनः शामिल करने से इनकार। 2002 को फिलिस्तीन के इजराइल से भी संबंध तोड़े। 2004 को इराक युद्ध के दौरान आतंकी संगठन अलकायदा ने 170 लोगों की हत्या की और 500 से अधिक को घायल कर दिया। 2006 को नई दिल्ली में भारत और अमेरिका के बीच ऐतिहासिक परमाणु समझौता संपन्न हुआ। 2008 को आईगेट कॉरपोरेशन ने फनी मूर्ति को अपना मुख्य परिचालन अधिकारी सीईओ नियुक्त किया। इसी साल हमास के प्रमुख इस्माइल हनिया के दफ्तर में इजरायली युद्धक विमानों से हमला किया। ईरान के राष्ट्रपति महमूद अहमदी नेजाद अपनी ऐतिहासिक यात्रा पर इराक पहुँचे। नेपाल सरकार ने पूर्व पहाड़ी क्षेत्रों में अधिक स्वायत्तता की मांग को लेकर संघर्षरत देशी जातीय समूहों के एक संगठन गठबंधन में समझौता किया। 2009 को चुनाव आयोग ने पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव 16 अप्रैल से 13 मई के बीच पाँच चरण में संपन्न करने की घोषणा की। 2009 को रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड और उसकी अनुषंगी रिलायंस पेट्रोलियम के निवेशकों ने निदेशकों के बोर्ड के दोनों कंपनियों को विलय के प्रस्ताव को मंजूरी दी। 2010 को Sydney gay and lesbian Mardi Gras द्वारा आयोजित कार्यक्रम में 5000 से अधिक लोग ने, लोगों ने सिडनी ओपेरा हाउस में के सामने सीढ़ियों पर कपड़े उतरकर स्पेनिश स्पुनिक नामक अमेरिकी फोटोग्राफर के लिए पोज दिया। 2011 को पाकिस्तान के अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री शहनवाज भट्टी को हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी। 2012 को जर्मनी की अदालत में एप्पल और सैमसंग के बीच पेटेंट का मुकदमा खारिज किया गया। 2014 को रूस की संसद ने सेना भेजने का निर्णय लिया। 2019 को निठारी कांड के दसवें केस में भी सुरेंद्र कोहली को मिली फांसी की सजा, हत्या समेत कोई धाराओं में की दोषी। 2020 को मुख्यमंत्री अरब अमरिंदर की अध्यक्षता में पंजाब के कैबिनेट की बैठक में लोकपाल बिल को मंजूरी मिली। मुख्यमंत्री मंत्री एवं विधायक इसके दायरे में होंगे। 2020 को भारत सरकार ने राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया। अब बात करते हैं 2 मार्च को जन्मे व्यक्तियों के बारे में। बसंत सिंह खालसा जो राजनीतिज्ञ थे, इनका जन्म 1932 को हुआ था। केरल के पूर्व मुख्यमंत्री पी के वसुदेवन नायर का जन्म 1926 को हुआ था। मिखाइल गोर्बाचोव जो सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति थे, इनका जन्म 1931 को हुआ। भारतीय आवाज अभिनेता किशोर भट्ट का जन्म उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ। भारतीय तीरंदाज खिलाड़ी जयंत तलुकदार का जन्म 1986 को हुआ। टाइगर श्रॉफ जो एक भारतीय फिल्म अभिनेता एवं मार्शल आर्ट हैं, उनका जन्म 1990 को हुआ। चलिए अब बात करते हैं 2 मार्च को हुई निधन के बारे में। छत्रपति शिवाजी महाराज के छोटे पुत्र राजाराम का सिंहगढ़ में निधन हुआ 1700 ईस्वी को। उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल हारकोर्ट बटलर का निधन अठारह सौ उनहत्तर को हुआ। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के अग्रणी भूमिका निभाने वाले तथा भारतीय कोकिला, भारत कोकिला के नाम से मशहूर सरोजिनी नायडू का निधन उन्नीस सौ उनपचास को हुआ। पाकिस्तान के अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री शहनवाज भट्टी का निधन 2011 को हुआ। अब बात करते हैं 2 मार्च के अवसर, 2 मार्च के महत्वपूर्ण अवसर एवं उत्सवों के बारे में। भगवान श्री पद्मा प्रभु जी मोक्ष दिवस, पी के वासुदेवन नायर जयंती, भारत कोकिला सरोजिनी नायडू स्मृति दिवस मनाया जाता है। अब बात करते हैं ताजा तरीन घटनाएं, यानी कि 2 मार्च 2021 को हुए घटना यानी कि करंट अफेयर्स के बारे में। गुजरात निकाय चुनाव में भाजपा ने लहराया परचम, 10 साल बाद किया ये कारनामा। गुजरात में 81 नगर निगम, 31 जिला पंचायत और 231 तालुका पंचायत के लिए चुनाव में भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी। पीएसएल यानी कि पाकिस्तान सुपर लीग में कोरोना वायरस के लिए कोरोना वायरस के 3 नए केस मिले, जिनमें से 2 विदेशी खिलाड़ी। इसमें इस्लामाबाद यूनाइटेड और क्वेटा ग्लैडिएटर्स के बीच होने वाले मुकाबला को टाल दिया गया। पिछले साल मुंबई में हुए ब्लैकआउट में चीन के हैकर्स का हाथ होने के दावे पर यह कहना कि जितेंद्र जैन का, जो साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट है। हरियाणा के राज्यपाल ने दी पच्चीस पचहत्तर प्रतिशत रोजगार की बिल मंजूरी। अब राज्य के युवाओं को प्राइवेट सेक्टर में नौकरियों में मिलेगा पचहत्तर फीसदी आरक्षण। 4G सर्विस का हुआ अंत, अब जल्द होगा 5G की शुरुआत। यह है आज का हॉट टॉपिक्स। रिलायंस जियो ने खरीदा स्पेक्ट्रम, रिलायंस जियो ने जो स्पेक्ट्रम खरीदा है उसका इस्तेमाल 5G सर्विस के लिए करे, करेगा। इसके लिए एक बड़ा कदम माना जा रहा है। जल्दी भारत में 4G 5G सर्विस होगा शुरू। साथियों, इसी के साथ आज के लिए विदा लेता हूं। नेक्स्ट वीडियो में कल फिर मिलेंगे। अगर आप नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर सभी ग्रुपों में और सभी दोस्तों को शेयर कर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो, स्वस्थ रहे, मस्त रहे। जय दिन, जय हिंद, जय भारत।